Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल के अंदर काफ़ी सारे बदलाव किए गए हैं, New Cabinet Ministers बनाए गए हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे july 2021 तक जितने भी नए कैबिनेट मिनिस्टर बने हैं उन सभी को उनकी फ़ोटो के साथ देखेंगे। इसके अलावा जितने अलग से जो भी मंत्रालय हैं जिनके मंत्री चेंज नहीं भी हुए हैं उन सब के बारे में जानेंगे। तो आने वाली किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। दो नंबर के क्वेश्चंस आपको कम से कम इस वीडियो से देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए नए केंद्रीय मंत्री यानी Cabinet Ministers के बारे में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया कीजिए और चैनल से अब तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे भारत के प्रधानमंत्री के बारे में। इनके अंदर भी कुछ मंत्रालय होते हैं, जैसे कि कार्मिक, जन शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय, वो नरेंद्र मोदी जी के अंतर्गत आता है। परमाणु ऊर्जा विभाग भी मोदी जी ही संभाल रहे हैं। अंतरिक्ष विभाग वो भी इन्हीं के अंतर्गत है। और सभी प्रमुख नीतिगत मामले और वैसे सभी विभाग जो किसी भी अन्य मंत्री को नहीं दिए गए हैं वो सभी मंत्रालय इनके अधीन हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथ में जितने भी मंत्रालय हैं ये आपने यहाँ पर देखा। अब हम लोग एक एक करके अलग-अलग मंत्री के बारे में जानेंगे जो कि कैबिनेट मिनिस्टर हैं। सबसे पहले श्री राजनाथ सिंह। राजनाथ सिंह जी के पास कौन सा मंत्रालय है? रक्षा मंत्रालय है, याद रखिएगा रक्षा मंत्रालय। अमित शाह जी के पास कौन सा है? गृह मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन और गृह मंत्रालय, ये दोनों इनके पास है। बहुत ही अच्छी तरह से याद रखना है आपको। श्री नितिन जयराम गडकरी, इनके पास सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय है, ये भी याद रखिएगा। डीवी सदानंद गौड़ा, श्री डीवी सदानंद गौड़ा के पास रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय है, रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय। और श्रीमती निर्मला सीतारमन जी के पास वित्त मंत्रालय है, ठीक है, फिनेंस मिनिस्ट्री और कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय, ये दोनों मंत्रालय जो है इनके पास है। श्री नरेंद्र सिंह तोमर के पास कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय है। अब बात करते हैं अगले कुछ कैबिनेट मिनिस्टर की। यहाँ पर देखिए डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर, सुब्रमण्यम जयशंकर जिनको हम लोग एस जयशंकर के नाम से जानते हैं, तो इनके पास विदेश मंत्रालय है। और श्री अर्जुन मुंडा के पास जनजातीय कार्य मंत्रालय है। इसके बाद है श्रीमती स्मृति जुबीन ईरानी, इनके पास महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है। और श्री पीयूष गोयल जी के पास वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, उपभोक्ता कार्य, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय, कपड़ा मंत्रालय। और श्री धर्मेंद्र प्रधान जी के पास शिक्षा मंत्रालय, यानी ये हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं, कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय। श्री प्रहलाद जोशी के पास संसदीय कार्य मंत्रालय, कोयला मंत्रालय और खान मंत्रालय। इसके बाद देखिए अलग से जो कुछ और कैबिनेट मिनिस्टर हैं, श्री नारायण तातू राणे, इनके पास सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय, जिसको एसएमई बोलते हैं, एमएसएमई, ये मंत्रालय जो है वो इनके पास है। श्री मुख्तार अब्बास नकवी, इनके पास अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय है। श्री गिरिराज सिंह, इनके पास ग्रामीण विकास मंत्रालय और पंचायती राज मंत्रालय है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को याद रखिएगा। पंचायती राज मंत्रालय भी गिरिराज सिंह के पास है और ग्रामीण विकास मंत्रालय भी। इसके बाद है श्री सर्बानंद सोनोवाल, इनके पास minister of ports, shipping and waterways है। आयुर्वेद, योगा एवं प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथिक मंत्रालय, जिसको हम लोग आयुष कहते हैं, ये भी किनके पास है? श्री सर्बानंद सोनोवाल के पास है। इसके बाद है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, इनके पास सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय है। इसके बाद देखिए ज्योतिरादित्य एम सिंधिया, ज्योतिरादित्य एम सिंधिया के पास नागरिक विमानन मंत्रालय है। इसके बाद हम लोग देखते हैं अगले मंत्री के नाम। कैबिनेट मिनिस्टर में यहाँ पर श्री रामचंद्र प्रसाद सिंह को इस्पात मंत्रालय दिया गया है। श्री अश्विनी वैष्णव को रेल मिनिस्टर बनाया गया है। संचार मंत्रालय भी इनके अंतर्गत है और इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ये भी इन्हीं के पास है। श्री अश्विनी वैष्णव रेल मंत्रालय संभाल रहे हैं, संचार मंत्रालय और इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। इसके बाद है श्री पशुपति कुमार पारस, ठीक है, ये लोक जनशक्ति पार्टी से आते हैं, रामविलास पासवान के ये भाई हैं। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय ये इनको दिया गया है। इससे पहले रामविलास पासवान के पास ये जो है ये मंत्रालय था, अभी ये लोक जनशक्ति पार्टी के ही श्री पशुपति कुमार पारस को ये मंत्रालय दिया गया है, खाद्य प्रसंस्करण और उद्योग मंत्रालय। श्री गजेंद्र सिंह शेखावत जल शक्ति मंत्रालय पहले से ही संभाल रहे हैं और अभी भी इनके पास है। श्री किरण रिजिजू को कानून एवं न्याय मंत्रालय दिया गया है। श्री राजकुमार सिंह को बिजली मंत्रालय, नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ये दिया गया है श्री राजकुमार सिंह को। इसके बाद देखिए अगला यहाँ पर है जो हरदीप सिंह पुरी, श्री हरदीप सिंह पुरी को पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय दिया गया है। आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय भी इन्हीं के पास है। श्री मनसुख एल मंडाविया को स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय मिला है। रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय भी इन्हीं के पास है। मनसुख एल मंडाविया को स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय। श्री भूपेंद्र यादव को पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय, ये दो मंत्रालय इनके पास हैं। डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे के पास भारी उद्योग एवं सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय दिया गया है। श्री पुरुषोत्तम रूपाला को पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन मंत्रालय दिया गया है। इसी के साथ यहाँ पर श्री जी किशन रेड्डी को संस्कृति मंत्रालय मिला है, पर्यटन मंत्रालय मिला है, पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय भी दिया गया है। अब यहाँ पर बारी है अनुराग सिंह ठाकुर की, जिनको सूचना एवं प्रकाश प्रसारण मंत्रालय दिया गया है और युवा कार्य एवं खेल मंत्रालय भी इन्हीं के पास है। ठीक है, यहाँ पर इन सभी चीज़ को अच्छी तरह से याद रखिएगा। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है एक बार मैं फिर से आपको बता दूं, अनुराग सिंह ठाकुर को आप याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखना है मनसुख एल मंडाविया को, जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको बताते जा रहा हूँ। इसके बाद आपको याद रखना है भूपेंद्र यादव को और हरदीप सिंह पुरी को इस पेज से। इसके बाद हम लोग पीछे के पेज पर चलते हैं। यहाँ पर कैबिनेट मिनिस्टर में जिसको आपको याद रखना है वो है पशुपति कुमार पारस, खाद्य प्रसंस्करण एवं उद्योग मंत्रालय और ये खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय। किरण रिजिजू को याद रखिएगा। गजेंद्र सिंह शेखावत तो आपको पहले से ही याद है। इसके अलावा यहाँ पर आप याद रखिएगा अश्विनी वैष्णव को। इसके बाद देखिए अगला यहाँ पर आपको जो याद रखना है वो यहाँ पर है, देखिए ये पहले से है मुख्तार अब्बास नकवी, अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के मंत्री। यहाँ पर आपको याद रखना है श्री गिरिराज सिंह को, ये इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद नागरिक विमानन मंत्रालय में ज्योतिरादित्य सिंधिया को भी याद रखिएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर सर्बानंद सोनोवाल को भी याद रखना है। बढ़ते हैं पिछले पेज की तरफ। यहाँ पर कैबिनेट मिनिस्टर में आप यही तो आपको पहले से ही याद है कि ये विदेश मंत्रालय के मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर यानी एस जयशंकर हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो याद रखने वाली बात है वो है धर्मेंद्र प्रधान के बारे में, पीयूष गोयल जी के बारे में, ठीक है। और यहाँ पर आप स्मृति जुबीन ईरानी को भी याद रख सकते हैं। इसके बाद इससे पीछे हम लोग देखें तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको तो याद रहनी चाहिए, ये पहले से भी हैं। देखिए नरेंद्र सिंह तोमर को आप याद रखिएगा, अमित शाह को तो याद रखना ही है। ये मोस्टली इस पेज पर जितने भी हैं आपको सब याद रखना है क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। और मोदी जी के जो कैबिनेट के बारे में हमने बताया कि इनके पास जो जो मिनिस्ट्री है, जैसे कि कार्मिक जन शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय, परमाणु ऊर्जा विभाग पूछता है कई बार कि ये किसके पास है, इसके मंत्रालय के मंत्री कौन है, तो देखिए ये इसके मंत्रालय के मंत्री नहीं, ये प्रधानमंत्री के ही अधीन ये है। अंतरिक्ष विभाग भी प्रधानमंत्री के अधीन है। सभी प्रमुख नीतिगत मामले और वैसे सभी विभाग जो किसी अन्य मंत्री को नहीं दिए गए हैं वो भी नरेंद्र मोदी जी के अंतर्गत आते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you so much आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।